हेलो ट्रेडर्स, तो आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है और एक नए लर्निंग वीडियो में। तो आज के वीडियो में बेसिकली हम लोग सभी पॉपुलर ब्रोकर को कंपैरिजन करने वाले हैं और वो इंट्राडे बेसिस पे कितना ब्रोकरेज चार्ज करते हैं ऑप्शन सेगमेंट के लिए। और इसमें हमने मार्केट के सभी पॉपुलर ब्रांड्स को इंक्लूड किया है। मोस्टली कंपनी जो मार्केटिंग के टाइम बताती है उससे कई ज़्यादा आपको ब्रोकरेज पे करना पड़ता है, because उसमें काफ़ी सारे हिडन चार्जेस होते हैं जो कंपनी कभी नहीं बताती है। मार्केटिंग के टाइम आपने मैक्सिमम टाइम सुना होगा कि वो फ्लैट ट्वेंटी रुपीज़ बोल के मार्केटिंग करती है, पर काफ़ी सारे टैक्सेस होते हैं जो आपको पे करने होते हैं आफ्टर ट्रेडिंग। तो अगर आप एक इंट्राडे ट्रेडर हैं तो आपके लिए ये जानना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि आपको अपना प्रॉफिट का कुछ हिस्सा हमेशा आपको देना होता है उस ब्रोकर को, चाहे आप प्रॉफिट करें चाहे आप लॉस करें, वो आपको टैक्सेस लगने ही लगने हैं, साथ में आपको ब्रोकरेज पे करना ही है। तो इसलिए आपको कौन सा ब्रोकर चूज़ करना है, किसके थ्रू आपको ट्रेडिंग करना है, ये जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप जाकर डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि कंपनी क्या बोल के मार्केटिंग करती है और वो कितना ब्रोकरेज चार्ज करने का क्लेम करती है। तो इसमें सबसे पहले अगर हम लोग बात करें ग्रो की, तो ये ट्वेंटी रुपीज़ फ्लैट चार्ज करता है। वहीं अगर धन की बात की जाए तो वो भी ट्वेंटी रुपीज़ फ्लैट चार्ज करती है। Upstox की बात की जाए तो इसमें भी ट्वेंटी रुपीज़ फ्लैट चार्ज किया जाता है। Angel one की बात की जाए तो इसमें भी ट्वेंटी रुपीज़ फ्लैट चार्ज किया जाता है। और alice blue की बात की जाए तो इसमें फिफ्टीन रुपीज़ चार्ज किया जाता है। और ये जो चार्जेस मैंने बताया ये पर एग्जीक्यूटिव ऑर्डर होता है। मतलब अगर आपने एक बार बाइंग ऑर्डर प्लेस किया तो उसमें आपको ट्वेंटी देना है या फिफ्टीन रुपीज़ देना है। अगर और जब आपने दोबारा फिर से सेल ऑर्डर लगाया तो उस समय आपको फिर से ट्वेंटी रुपीज़ या फिफ्टीन रुपीज़ पे करना होता है। तो इस तरह से चार्ज किया जाता है और इसमें साथ ही साथ हिडन चार्जेस भी होते हैं जो हम लोग आगे चल के वीडियो में देखने वाले हैं। तो इस कंपैरिजन को फेयर बनाने के लिए मैंने सभी में जो पीएनएल रखा है वो वन लाख रुपीज़ रखा हुआ है, ताकि आपको समझने में आसानी हो कि कौन सा ब्रोकर में कितने चार्जेस आपको पे करने पड़ रहे हैं। तो आइए एक एक करके देखते हैं। तो सबसे पहले अगर ग्रो की बात की जाए तो यहाँ पे जो आपको ब्रोकरेज चार्ज किया गया है वो one thousand eighty seven point five zero rupees किया गया है। और इसमें देखिए काफ़ी सारे हिडन चार्जेस हैं जो आपको टैक्सेस के रूप में देना पड़ा है। और जो नेट पीएनएल बन के आया है वो ninety eight thousand nine hundred twelve rupees point five zero बना है। वहीं अगर धन की बात की जाए तो यहाँ पे जो चार्जेस लगे हैं वो one thousand fifty two rupees point eight zero लगा है, यानी one thousand fifty three rupees के आसपास लगा है। और इसमें जो नेट पीएनएल बन के आया है वो ninety eight thousand nine hundred seven point two zero rupees बना है। और इसमें भी देख सकते हैं कि काफ़ी सारे टैक्सेस और चार्जेस इंक्लूडेड हैं, इसी वजह से इतना ज़्यादा ब्रोकरेज बन जाता है। एक्चुअल में कंपनी तो फोर्टी रुपीज़ ब्रोकरेज चार्ज करती है, बट टैक्सेस और अदर चार्जेस मिला के इतना ज़्यादा ब्रोकरेज बन जाता है। वहीं अगर zerodha की बात की जाए तो इसमें जो हमें चार्जेस देने पड़े हैं वो one thousand ninety three rupees देना पड़ा है। और इसमें जो नेट पीएनएल बन के आया है वो ninety eight thousand nine hundred seven rupees बन के आया है।
वहीं अगर अपस्टॉक की बात करें तो इसमें जो हमें ब्रोकरेज चार्ज देना पड़ा है वो one thousand eleven rupees point four four देना पड़ा है और जो नेट पी एन एल बन के आया है वो ninety eight thousand nine hundred forty eight point five six rupees बना है। वहीं अगर Angel one की बात करें तो इसमें जो हमें ब्रोकरेज देना पड़ा है वो one thousand eleven rupees point four four देना पड़ा है और जो नेट पी एन एल बना है वो ninety eight thousand nine hundred forty eight point five six rupees बना है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ब्रोकरेज तो ओनली फोर्टी रुपीज़ लगता है, यानी twenty rupees buying twenty rupees selling के लिए, बट जो अदर चार्जेस हैं उसको मिला के काफ़ी ज़्यादा टैक्सेस हमें देना पड़ता है। वहीं अगर Kotak सिक्योरिटीज़ की बात करें तो यहाँ पे जो हमारा चार्जेस लगा है वो one thousand forty six point seven nine rupees लगा है और जो नेट पी एन एल बन के आया है वो ninety eight thousand nine hundred fifty three point two one rupees बना है। तो अभी हमने जितने भी ब्रोकर को देखा तो उसमें जो चार्जेस हैं brokerage Charges वो तो जितना प्रॉमिस करती है उतना ही देना पड़ता है। अगर वो ट्वेंटी रुपीज़ चार्ज कर रहे हैं तो वो ट्वेंटी ही ले रहे हैं, बट जो अदर ट्रांजैक्शन चार्जेस होते हैं, सिक्योरिटी टैक्सेस होते हैं, एक्सचेंज चार्जेस होते हैं, ये सारे चार्जेस मिला के काफ़ी ज़्यादा ब्रोकरेज पे करना पड़ता है हमें। तो इस बात का हमेशा आपको ध्यान रखना है कि अगर आप एक इंट्राडे ट्रेडर हैं, ख़ासतौर पे अगर आप एक ऑप्शंस ट्रेडर हैं, तो आपको काफ़ी ज़्यादा चार्जेस देने पड़ जाते हैं ब्रोकरेज के अलावा भी। और अगर इस वीडियो के कंक्लूज़न की बात करें तो इसमें जो सबसे कम जो ब्रोकरेज देना पड़ा है वो हमें Kotak सिक्योरिटीज़ में देना पड़ा है और जो हमारा नेट पी एन एल बन के आया है वो ninety eight thousand nine hundred fifty three point two one rupees बना है। और अगर वहीं मैक्सिमम केस की बात करें, जो सबसे ज़्यादा ब्रोकरेज हमें चार्ज किया गया है वो zerodha और Dhan में किया गया है। इसमें जो हमें ब्रोकरेज देना पड़ा है वो one thousand ninety three rupees के आसपास देना पड़ा है। तो कोई मेजर डिफरेंस तो नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आप देखें तो काफ़ी बड़ा अमाउंट बन जाता है अगर आप एक बड़ा पी एन एल बनाते हैं। सपोज अगर आपने अगर फिफ्टी लाख का पी एन एल बनाया तो उस केस में ये काफ़ी मैटर कर जाता है चार्जेस, लेकिन अगर आप छोटा मोटा पी एन एल बनाते हैं तो उसमें आपको ज़्यादा मैटर नहीं करता है। तो ये था बेसिकली आज का हमारा कंपैरिजन वीडियो। I hope आपको भी ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। और अगर आपने अभी तक डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप ओपन कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।